दोस्तों, आज हम आप लोग को बताएंगे कि मशीन एक काम अनेक, all in one hydraulic machine से आप कितने तरह का आइटम बना सकते हैं और एक ही मशीन से आप सारा आइटम बना सकते हैं और अपना मार्केट अच्छा खासा बढ़ा सकते हैं और मार्केट में आप हर तरह का आइटम बना के अपना डिमांड बढ़ा सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। आज हम आपको फुल डिटेल में बताएंगे कि कौन-कौन सा इस मशीन में आइटम बन जाएगा। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बहुत ही ख़ास टॉपिक पे हम बात करेंगे और बहुत लोगों की आंखें खोल देंगे इस वीडियो के माध्यम से, क्योंकि बहुत लोग जो हैं आज और इस टाइम में लोग ऐसे ऐसे सवाल जवाब करते हैं और इतना सोचते हैं कि एक बार में करोड़पति बन जाएंगे। तो इसीलिए आज हम बात करेंगे hydraulic all in one machine के बारे में, जिसमें आप चप्पल भी बना सकते हैं, scrubber भी बना सकते हैं, मसाला पैकिंग भी कर सकते हैं और दोना प्लेट भी बना सकते हैं। आज हम इसी मशीन के बारे में बात करेंगे डिटेल में। और ये ध्यान रहे कि ये जो मेरा उद्देश्य है, इस वीडियो बनाने का उद्देश्य है, किसी भी कंपनी वाले के ख़िलाफ़ नहीं है और ना तो किसी कंपनी वाले का बुराई हम कर रहे हैं। मेरा ये वीडियो बनाने का मतलब ये है कि जितने भी लोग अभी हैं, सब लोग के मन में बहुत तरह के ख़यालात के लोग हैं, बहुत तरह के उनके मन में विचार उठते हैं और बहुत तरह के लोग सोचते हैं। तो आज हम उन लोगों के लिए ये वीडियो बना रहे हैं जो इतने तरह की सोच रखते हैं, क्योंकि मेरा कहने का मतलब है, लोग सोचते हैं कि हम hydraulic all in one machine लगाएंगे, उसमें हम पत्तल भी बनाएंगे, उसमें हम scrubber भी बनाएंगे, उसमें हम स्लीपर भी बनाएंगे, उसमें हम मसाला भी पैकिंग करेंगे, उसमें और भी कई तरह के हम आइटम बना सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो डले हुए हैं कि मशीन एक काम अनेक, एक मशीन से छप्पन तरह के आइटम बना सकते हैं, एक मशीन से सौ तरह के आइटम बना सकते हैं। और लोग इन सब चीज़ों में जो गुमराह हो रहे हैं, हमें उनको कुछ बताना है, इसलिए ये वीडियो हम बना रहे हैं। तो किसी भी कंपनी वाले के ख़िलाफ़ मेरा कोई ये नहीं है कि किसी कंपनी वाले का हम वो कर रहे हैं, हम सिर्फ उन लोगों के लिए कर रहे हैं कि जो लोग बहत्तर तरह के आइटम सोच के ऑल इन वन लगाते हैं और लगाने के बाद फंस जाते हैं, फंसने के बाद मशीन वाले को कोसते हैं या किसी को भी कोसते हैं। तो ये हम उन्हें सिर्फ आईना दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। कोई भी इंसान जितना भी सोचता हो, जितना भी ज़्यादा लोग सोचता हो कि हम एक मशीन लगाएंगे, छप्पन तरह के आइटम बनाएंगे, हम तो मार्केट में छा जाएंगे, हमारा तो मार्केट में इतना डिमांड हो जाएगा कि हम तो महीने दिन में ही नोट छापने की मशीन लगा लेंगे। उन लोगों से, उन भाइयों से मैं ये कहना चाहता हूँ कि क्या आप कितने लोगों को देखे हो इस तरह का काम करते हुए? इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हो आप लोग ऑल इन वन लगाने के बाद कि हम छप्पन तरह के आइटम बनाएं। तो हम उन भाइयों से कहना चाहते हैं कि कितने जगह पे आप देखे हो, आप पहले ये मेरे को बताओ कि एक मशीन लगा के और लोग दस तरह का मार्केट कर रहे हों। जैसे ऑल इन वन हाइड्रोलिक लगा लिए तो क्या ऐसा कोई एक कंपनी दिखा दो जिसमें ऑल इन वन लगाने के बाद, या कोई बंदा दिखा दो कि ये मशीन लगाने के बाद कौन ऐसा बंदा है जो चप्पल भी बना रहा हो, पत्तल भी बना रहा हो, हाइड्रोलिक में आपको मसाला पैकिंग भी कर रहा हो और scrubber पैकिंग भी कर रहा हो। कोई भी ऐसा बंदा मेरे को कोई दिखा दे तो मैं मान जाऊंगा कि हाँ, रियल में एक मशीन से छप्पन तरह का आइटम बनाया जा सकता है। हम लोगों को ये बताना चाह रहे हैं कि भाई यदि आप कोई सा भी धंधा करो, कोई सा भी बिजनेस करो, किसी भी आइटम को आप बनाने की सोच रहे हो, तो उससे पहले, सबसे पहले आपको मन में एक प्लान रखना है, सिर्फ एक प्लान, कि क्या आपका प्लान है, क्या आपका मोटिव है, क्या आप करना चाहते हो। एक चीज़ पे रहो, ना कि दस चीज़ पे। यदि आप ज़्यादा ओवर स्मार्ट बनते हो कि भाई हम ऑल इन वन लगाएंगे, उसमें हम पत्तल भी बनाएंगे, उसके हम चप्पल भी बनाएंगे, उसमें हम scrubber भी बनाएंगे, उसमें हम मसाला पैकिंग भी करेंगे, तो इतना आप जो सोच रहे हो उतना नहीं कर पाओगे। इसलिए क्योंकि आपको एक ही आइटम का मटेरियल जुटा नहीं पाओगे आप मार्केट में, तो दस आइटम कहाँ से कर लोगे? किसी के बस की बात नहीं है कि दस आइटम बना के मार्केट में सेल कर लेना। तो आप लोग अपना कुआं खुद खोदते हो, उसमें गिरते हो, फिर बाद में कहते हो कि हम फंस गए। अरे फंसता कोई नहीं, कहने वाला हज़ार कहेंगे कि इसमें ये बनेगा, वो बनेगा, वो बनेगा, इतना करोगे उतना करोगे, लेकिन आपका दिमाग क्या करता है, आपको समझ में नहीं क्यों आ, क्यों नहीं आता है कि यार पहले हम तो अपने आप को देखें कि हम कितना कर सकते हैं, कितना हमारे अंदर में क्षमता है, कितना हम इसमें पैसा लगा सकते हैं। क्योंकि यदि आपके पास में बहुत सारा पैसा है तो आप एक ही आइटम को चला के दिखा दो मेरे को, उसके बाद आप छप्पन तरह का आइटम सोचना। सिर्फ छप्पन तरह की आइटम सोचने से नहीं होता भाई। यदि कोई एक बार जब मशीन लगा लेता है ना, या उन बंदों से जा कर के अब मिलो आप जो इस तरह का सोच के मशीन लगाए हों, उनके उनसे जाके मिलो, ऊपर के पसीना नीचे से निकल रहा है।
स्टार्टिंग में तो बहुत कुछ सोच के मशीन लगाते हैं, लगाने के बाद जब मटेरियल नहीं जुट पाता है ना, जब पैसे नहीं हो पाता मटेरियल लेने के लिए ना, तब उनको समझ में आता है कि हम अब क्या करें। सारा जो वहाँ पे मशीन लेने से पहले जितना भी आइडिया लगाते हैं ना, मशीन लेने के बाद सारा वो भीतर चला जाता है। बात थोड़ा सा कड़वा लगेगा आप लोगों को, क्योंकि सच कड़वा होता है। और ये हम आप लोग को आंखें खोलने के लिए बना रहे हैं वीडियो, क्योंकि बहुत लोग मेरे पास में कॉल करते हैं तो बोलते हैं कि आप हमें ऑल इन वन दे दो, उसमें हम चप्पल भी बना लेंगे, scrubber भी बना लेंगे और मसाले भी पैकिंग कर लेंगे। तो उनके लिए ये वीडियो हम इसीलिए स्पेशल बना रहे हैं कि भाई यदि आपको चप्पल बनाना है तो चप्पल पे ही ध्यान दो, स्लीपर पे ही ध्यान दो। यदि आपको मसाला पैकिंग करना तो सिर्फ ओनली फॉर उसी पे ध्यान देना है आपको, मसाले पे। यदि आपको scrubber पैकिंग करना है तो एक ही आइटम पे फोकस करो, चाहे कोई सा भी आइटम हो, मशीन कोई सा भी आप लगाओ, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक आइटम पे फोकस करते हो तो ही आपका काम चल पाएगा। और उसी आइटम के पीछे जितना भी आपके पास पैसा है उसमें आप लगा दो, तब जा कर के आप सक्सेस हो पाओगे। और यदि आप दस नाव पे रहोगे ना तो डूब जाओगे। इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रख के काम करो, क्योंकि बहुत लोग का, बहुत ज़्यादा लोग आजकल इसी वजह से फंस रहे हैं। और वीडियो भी बहुत ज़्यादा आ रहा है यूट्यूब पे कि एक मशीन से दस तरह का, बीस तरह का, पचास तरह का आप काम कर सकते हो। तो रियल बात है, कर सकते हो, लेकिन करने वाले के अंदर में उतना क्षमता भी होना चाहिए कि वो रियल कर पाएगा या नहीं। क्योंकि जितने भी लोग हैं, मशीन का काम है करना, मशीन तो कर देगा, जितना चाहो उतना आइटम बना देगा, लेकिन आपके अंदर में क्षमता है, आप उतने तरह का मार्केट कर सकते हो, हर चीज़ के लिए अलग अलग मटेरियल ला सकते हो, अलग अलग मटेरियल के लिए उतना पैसा आप लगा सकते हो। लोग सोचते हैं कि एक मशीन ले आए, दो रोल ले आएंगे, हम उसको बेचेंगे, फिर लेके आएंगे। तो भाई दो रोल और एक बैग स्लीपर का मटेरियल और थोड़ा सा मसाला वाला मटेरियल, थोड़ा सा स्क्रब वाला मटेरियल लेने से कुछ नहीं होता है। जो भी लेना है कोई एक आइटम लो और भरपूर लो, जिससे कि आप एक बार मटेरियल ख़रीदे हो तो महीना दिन कम से कम मशीन को आप चला सको। इस तरह से आप कम काम करो, तब जा कर के आपका कोई भी काम सक्सेस होगा। लेकिन आप सोचते हो कि हम एक मशीन लगाएंगे, उसमें हम दस तरह का आइटम बनाएंगे, लेकिन जब मशीन लेके आते हो तो ठंडे पड़ जाते हो कि कौन कौन सा आइटम हम लेकर के आए मटेरियल इस पर क्या बनाएं। उसके बाद आप ठंडे पड़ जाते हो यहाँ पे कि मार्केट में हम कौन सा मार्केट में करें, कौन सा मार्केट हमें समझ में आया, क्योंकि बहुत लोगों का इसका मार्जिन ही नहीं पता है कि कौन सा आइटम पे कितना मार्जिन होगा।
और मशीन वाले का रियल मशीन वाले को भी नहीं पता होता कि कितने रुपए में कौन सा पीस बिकेगा। तो इस तरह से लोगों लेकर के जब फंस रहे हैं तो सिर्फ मेरा मोटिव है कि लोगों को सही राह दिखाना। मशीन कोई सा भी लो, लेकिन आप पहले अपने आप से पूछो कि क्या हम इस मार्केट में सक्सेस हो पाएंगे, क्या हमें इसके बारे में नॉलेज है। बहुत लोग तो तीस मार खान बनते कि अरे हम लेंगे कर लेंगे क्या इसमें है, लेकिन जब लेते हैं तो सारा तीस मार खान निकल जाता है। हम इसमें बहुत सालों से कर रहे हैं और हमें अच्छी तरह से समझ आ चुका है कि कौन से आइटम में कितना हमें प्रॉफिट है और कौन सा आइटम में हमारा कितना मार्केट में डिमांड है और एक बार में कितना आइटम बना सकते हैं। बनाना चाहे तो हमारे पास इतना आइडिया है, हम खुद भी जो हम सिर्फ सिर्फ ओनली वन हम सिर्फ लगे हुए हैं Paper plate में। क्या मेरे पास में हाइड्रोलिक मशीन नहीं है? क्या हम नहीं लगा सकते हैं हाइड्रोलिक मशीन और दस तरह का आइटम बना सकते हैं? क्यों नहीं बना रहे? क्योंकि दस तरह का मार्केट करना और एक तरह का मार्केट करना बहुत फ़र्क होता है। यदि हम दस तरह के वजह पे जगह पे एक ही मार्केट को हम फोकस करें तो क्या वो मेरा नहीं बिकेगा? मार्केट करने का एक अपना नज़रिया होता है, काम करने का अपना नज़रिया होता है। यदि आप अच्छे से करते हो तो सारा काम एक बार में होगा। आप चाहो चाहो कि scrubber वाला जो है जूना पैकिंग वाला हम अगर मंगवा लेते हैं या दस दुकान में वो करेंगे, दस दुकान में वो करेंगे तो वो नहीं होगा। हाँ, यदि आप करना चाहते हो रियल में तो हम आपको रास्ता बताते हैं कि कैसे आप कर सकते हो। पहले आप कोई सा भी एक आइटम का मार्केट बनाओ। यदि आपके अंदर में दम है तो मैं रास्ता बताता हूँ, आप करके दिखाओ। पहले आप एक मार्केट बनाओ किसी भी चीज़ का, या तो Paper plate का हो या scrubber का हो या फिर मसाला पैकिंग का हो, और उसका पहले अच्छी तरह से उसको आप चलाओ। जब वो आपको लगे कि मेरा मार्केट में डिमांड अच्छा हो गया है, मेरे पास में फ़ोन पे ऑर्डर आने लगा है, तब आप उसके बाद दूसरा आइटम शुरू करो। जैसे कि मान लो आप स्टार्टिंग किए scrubber से, scrubber से स्टार्टिंग किया, scrubber आपका अच्छा चल रहा हो तो आप उसमें मसाला पैकिंग का कर सकते हो। जब मसाला भी मेरा मार्केट में अच्छे से चले तब आप Paper plate का कर लो, क्योंकि ये तीनों आइटम जो है एक ही जगह पे आपका सेल होगा, एक ही जगह पे आपका बिकेगा ये। तो यदि किसी भी चीज़ का एक बार पहले मार्केट बनाते हो, उसके बाद आप तीनों चीज़ को धीरे धीरे हर एक साल बाद आप नया आइटम ऐड करते हो तो आपका मार्केट चल सकता है। और तब आप उसमें दिखाओ कितना आप पैसा लगा सकते हो, क्योंकि मशीन लगाना तो आसान है, मशीन को चलाना आसान नहीं है, कंटिन्यू उस पर मार्केट बनाना आसान नहीं है, क्योंकि मार्केट बनाने के लिए आपको हमेशा अपने मशीन पे मटेरियल स्टॉक रखना होगा, मार्केट में ऑर्डर हो या ना हो। और लोग यही चीज़ नहीं करने की वजह से लोग फंसते हैं, बर्बाद होते हैं, क्योंकि वो लोग जैसे मार्केट डाउन होता है तो मटेरियल बंद करते लाना है, सोचते हैं मटेरियल कहाँ से लाएँ, पैसे नहीं है। तो थोड़ा बहुत से ये बिज़नेस होने वाला भी नहीं है। यदि आप सोचते हो कि हम मशीन लगा लिए और दस हज़ार का बीस हज़ार का मटेरियल ले लिए तो मेरा काम चल जाएगा, तो वैसा काम चलने वाला नहीं है। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।